मक्दू में असरप समिनानी है मुल्के हीरान श्याय राजा थे हीरान के वो तो राज यहाँ आए ठोके रहाए सोना चानी हीरे मौती कुछ नाय अपने साथ मिला एक अकेले घर से निकले और पैदल भारत को आय अपने पीरे अला उले हक को आकर वो बंगाले में पाय सब कुछ भूले भूला कर असरप तेराय अपना वही जमाय पीरे के खिदमत करते करते कैसे ना फिर रंग दिखाए तेरी के महनत और महबत मकदू में असरप के वाल दिला जा थे तारीक बताई पीरमनों समिना की हुकूमत जीवन भर वो खूब चलाए उनके परदा करते ही ये असरपून की जगह पे आए तेरा ही बरस की कम उम्री में पारे हुकूमत आप उठाए कैसे हुकूमत की जाती है पचपन से ही करके दिखाए ते इस बरस के आप हुए तो क्वाब में एक दिन आका या आए बोले आका क्या दुन्या के चक्कर में तुम पड़े हुआए कुछ तब लीगे दीन भी कर लो ये सुन कर मकदू में असरप चल दिये सब कुछ छोड़े के हौई राजिक पिया भाई के जिम में और खुद सीधे भारत आई तीरानों अफ गानिस चल कर जब के वो मुलतान को आए बहुस सूफी और वली थे उनके लिए दामन फैला आए सब की ये चाहत थी असरप तास मेरे हलके में आए मुझको अपना पीर बना ले मेरी मुरीदे में आ जहाए लेकिन वो मुलतान इश निकले और सीधे आज मेरे को आए ख्वाजा मुइन उद्धी निकदर से ख्वाजा मुइन उद्धी निकदर से अज मेरी सरकारिक दर से जब के वो दिली को आए तुगलक की थी यहां हुकूमत ने लेकिन उससे ना मिल पाए ख्वाजा खुद बुद्धीर से मिल कर महरोली से बापा से आए और इन जामुदीन के दर पे तुब सला में शोक लटाए वहां से कलियर पहुँचे हजरत कलियर से फिर देवा आए कलियर और देवा की बरकत अपने दिल में लिया समहाज सुबाए बिहार जब पहुचे हजरत यहां भी है यादा आए उनसे मिलने जब गो पहुचे उनका जना जा रखा तहाए उनसे मिलने जब गो पहुचे उनका जनाजा बढ़ाक पंडबायानी जब बंगालिको आए पीरे अलावल हक को देखा राहों में थे आँख बिछाए पीरे की खिदमत आठ बरश की आपने तारीख बताए पीरे की तालीमों तरभियत कैसे ना काम उनके आए प्यार मिला था पीर का उनको खिर का भी वो पीर कपाई बलियों की नगरी में असरप हजले को दासे नाम कमाई पीरे ने फिर बंगाले से उपी हजरत असरप तुमें चलाए हुक्म हुआ जो पीर कसनिये उन्होंने अपने कदम बढाए हुक्म हुआ जो पीर कसनिये यूपी में जब पहुँचे हजरत बहुत सहिस्तिक बाल को आए बहुतोंने की उनकी खिदमत बहुतोंने हैं पेजी उठाए हजरत को जोन पूर जाना था जब उसके नजदी के बुआए सूरज ढलने लगा था उस दम फैल गए थे साम किसाए हुक्म दिया सबको हजरत ने चफराबाद में ही रुक जाए आज यही आर आमिकर शब आज यही पेरात देताँ लोगा ने हजरत से पूछया कहां पे खेमा गढ़ा जाए बोले हजरत खेमा छोड़ो खोदा का घर हम सब कब लाए बोले हजरत खेमा छोड़ो सारे सामानों के संग में जब वो सब मस्जिद को आए भोले खचर देलों को भी सेहने मस्जिद में बोलाए हो गया सहर में एक हंगामा कैसे दुर्वे से आए मस्जिद में जो घोड़े कचर और बैलों को भी है लाए मस्जिद को ना पाक करेंगे चला उन्हें देती हैं भगार मस्जिद से बाहर करनी को जब कुछ लोग वहां पे आए हजरत खुद बाहर को निकले और उन्हें मस्जिद में लाए उन्हें सब को इज़त भी बक्सी प्यारे से उन्हें को साथ बिठाए उन्हें सब को इज़त भी बक्सी बाबा बैठ गए जब सारे मुखाले भोडे ने सर अपना हिलाए देखे के गोडे की हरकत आप मुरीदों से फार महाई सर जो हिलाया उस घोडे को मस्जिद से बाहर ले जाए उसको है पेशाद की हाजत ले जाकर पेशाद करां फिर एक बैलन पाओ पटका बोले इसको भी ले जाए इसको भी है लीद की हाजत जाकर इसको लीद करां फिर एक मुखालिप से वो बोले फिकर हपाजत थी बस हाँ इसलिए सहने मस्जिद में हमें गोडे बेलित लहाई इसलिए सिहने मस्जिद में मस्जिद की पाकी है अप जल जान बरों को दियों बताए इसलिए वो करें ही सारा पाहर को ले जाया जहाँ ये भी है मखलूक खुदा की इनकी समझ में भी ये आए मस्जिद तो अल्लाए का घर है जिसमें गिलाज अतना पैलाँ देखे के और सुन करके मुकालिप लोट गए मोह को लटकाँ हजरत असरप की एक करामत सहर में जा कर सब को बताए है रत में थे सब सुन सुन कर किसी को इस पे यकीन आए कुछ लोगों ने तो ये शुन कर कुर्बेसों की हसी उडा कुछ लोगों ने तो ये सुन कर के लोगों आए!